स्वागत है दोस्तों आपका कीरतिमान फ्यूशेर क्लासेज में इस वीडियो में घात घातांक एवं करणी से पूछे जाने वाले इंपोर्टन टापिक पर आधारित कोश्चन को सॉल्व करेंगे दोस्तों इस वीडियो में वर्गमूल निकालना सीखेंगे जैसे दोस्तों इक्जाम में कोश्चन दे दिया जाएगा 8 पलस अंडरूट 60 का वर्गमूल ज्यात कीजिए या दोस्तों इसी कोश्चन को इस तरीके से भी पूछा जाता है 8 प्लस अंडरूट 60 का वर्गमूल ग्यात कीजिए अंडरूट लगा हुआ है या इसी कोश्चन को इस तरीके से पूँचा जाता है 8 प्लस 2 अंडरूट 15 का वर्गमूल ग्यात कीजिए दोस्तों इसे हम बिल्कुल सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे तो बिल्कुल धैर पूर्वक वीडियो को अंत तक देखिएगा और समझेगा चलिए फिर दोस्तों सॉल्व करते हैं सल्यूशन ध्यान से समझेंगे दोस्तों इस तरीके से कोश्चन दिया गया होगा तो देखिए 8 प्लस अंडरूट 60 इस तरीके से कोश्चन दिया गया होगा तो सबसे पहले आप इस कोश्चन को इस तरीके में बदलेंगे इसके लिए आप क्या करेंगे दोस्तों देखिए 8 प्लस अंडरूट 60 दिया गया है पहले एक संख्या दी गई है और प्लस लिख करके अंडर रूट 60 दिया गया है तो दोस्तों अंडर रूट में जो मान होगा उसको आप दो भागों में तोड़ेंगे ठीक है फर्ष्ट अंडर सेकंड दो भागों में तोड़ेंगे जिसमें से एक भाग हमेशा हर कोश्चन में पहला भाग 4 होगा और दूसरा भाग 4 में हम किसका मल्टिप्लाई कर दें कि 60 आ जाए तो 15 का हम मल्टिप्लाई कर देंगे 4 में तो 60 हो जाएगा ठीक है पहला भाग हमेशा चार होगा और दूसरा भाग चार में हम किसका गुड़ा कर दें जो यहां मान दिया गया हो उसके बराबर हो जाए तो इसके उपर अंडर रूट लगा देंगे ठीक है देखिए चार का वर्गमूल हम आसानी से निकाल सकते हैं तो चार का देंगे दो हो जाएगा ठीक है अंडर रूट 15 हो गया अब आप यहां ध्यान से समझेंगे इस दो को छोड़ देंगे यहां जो अंडर रूट में बैलू आएगा देखिए अंडर रूट में क्या आया है 15 आया है इसको आप ऐसे दो भागों में तोड़िए ठीक है ऐसे द दो भागों में तोड़िये जिनका multiply करने पर तो under root का 15 आना चाहिए लेकिन उनके वर्गों का योग 8 के बराबर आना चाहिए तो under root 15 को हम दो भागों में तोड़ेंगे तो under root 3 और under root 5 के रूप में तोड़ेंगे देखिए under root 3 में under root 5 का गुड़ा करेंगे तो दोस्तों क्या आजाएगा अंडरूट 15 आजाएगा बस यहां से अगर आपने ध्यान से समझ लिया तो समझेए आप कोश्चन को सौल्व कर लेंगे यहां जो होगा उसको दो भागों में तोड़ेंगे तो अंडरूट 3 और अंडरूट 5 के रूप में तोड़ेंगे और इनके वर्गों का य रहा है जो आपने दोनों पार्टों को तोड़ा है क्या यह इसको सटिस्फाई कर रहा है तो हम चेक भी करेंगे देखिए अंडरूट 3 का होल स्कॉयर प्लस करेंगे अंडरूट 5 का होल स्कॉयर ठीक है दोस्तों तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा अंडरूट 3 का होल स चाहिए लेकिन उनके वर्गों का योग यह पहली वाली संख्या यानि 8 के बराबर यानि यहां जो संख्या होगा उसके बराबर आना चाहिए अगर आपने इसको समझ लिया तो आप समझ यहां से उत्तर आ गया तो देखिए दो पार्ट हमने तोड़ा है दो खंड में तो दोस्तों यहां से under root 3 plus under root 5 यही क्या आ जाएगा वर्ग मूल निकल कर आएगा ठीक है यही वर्ग मूल हो जाएगा उमीद करते हैं आप बिल्कुल सिंपल तरीके से समझ गए होंगे ठीक है सबसे पहले यहां जो संख्या दिया गया होगा उसको दो भागों में तोड़ें पहला भाग 4 होगा और दूसरा भाग 4 में हम किसका multiply कर दें जो यहां आ जाए वह संख्या होगी तो 4 का वर्ग मूल निकाल सकते हैं दो हो जाएगा under root 15 हो गया under root 15 को ऐसे दो भागों में तोड़ें जिनका multiply करने पर तो under root 15 आना चाहिए और उनके वर्गों का योग यह पह देंगे ठीक है under root 3 plus का चिन लगा करके under root 5 लिख देंगे तो दोस्तों यही क्या निकल कर आएगा वर्ग मूल निकल कर आएगा उमीद करते हैं आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे समझ गए हो तो like कर दीजिए और चैनल को subscribe जरूर करिए चलिए अगला question देखते हैं दूसरा question है दोस्तों 11-under root 120 का वर्ग मूल ग्यात कीजिए चलिए इसको solve करते हैं ध्यान से समझेंगे solution देखिए क्या है 11-under root 120 तो सबसे पहले आप क्या करेंगे under root 120 को आप दो भागों में तोड़ेंगे जिसमें से पहला भाग हमेशा 4 होगा और दूसरा भाग 4 में हम किस का हम multiply कर देंगे तो 120 हो जाएगा इसको under root में लिख देंगे ठीक है देखिए 4 का वर्ग मूल हम आसानी से निकाल सकते हैं तो 4 का वर्ग मूल क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा under root 30 हो गया ठीक है इस दो को आप भूल जाएगे इसको छोड़ दीजिए देखिए क्या हो गया under root 30 को आप ऐसे दो भागों में तोड़िए जिनका multiply करने पर तो under root 30 आना चाहिए लेकिन उनके वर्गों का योग 11 के बराबर आना चाहिए ठीक है तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा under root 30 को हम दो भागों में तोड़ेंगे तो under root 5 और under root 6 के रूप में तोड़ेंगे तो देखिए under root 5 under root 5 का whole square प्लस under root 6 का whole square देखिए क्या आता है तो यहां से 5 हो जाएगा और यहां से 6 हो गया देखिए यहां से 11 हो गया आप इसको भी चेक कर सकते हैं तो देखिए under root 3 का whole square प्लस under root 10 का whole square करेंगे तो यहां से 3 हो जाएगा प्लस यहां से 10 हो जाएगा यहा तो यहां से अंडर रूट 5 हो गया और अंडर रूट 6 हो गया ठीक है यहां चिन किसका लगा है माइनस का लगा है तो माइनस का चिन लगा देंगे तो दोस्तों यहां से अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 6 यही क्या निकल कर आएगा वर्ग मूल निकल कर आएगा उमीद क करते हैं आप बिल्कुल सिम्पली समझ गए होंगे इस तरीके से आप मात्र दो से तीन सेकंड में इसको सौल्व कर सकते हैं ठीक है तो चलिए दोस्तों अगला कोश्चन आपको देते हैं दोस्तों यह question आपके लिए है इसे solve करिए और इसका उत्तर comment box में दीजिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो समझ में आया हो तो like कर दीजिए चैनल को अगर अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके notification बिल को जरूर प्रिस करिएगा चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए take care जय हिंद वंदे मात्रम